उत्तर प्रदेश में कांग्रेस को मिली करारी हार के बाद कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू ने कहा है कि उत्तर प्रदेश में जनता का जनादेश है, उसको कांग्रेस सहज स्वीकारती है। उत्तर प्रदेश में जनता के मुद्दों पर संघर्ष जारी रहेगा और कांग्रेसी जनहित के मुद्दों की आवाज बनते रहेंगे। इसी को लेकर कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू से खास बातचीत की हमारे संवाददाता रामानुज भट्ट ने। क्या कुछ कहना था उनका, सुनिए।
उत्तर प्रदेश विधानसभा में हुई हार के बाद लगातार समीक्षा बैठक चल रही है और हमारे साथ मौजूद है प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू जी। उनसे जानते हैं कि आखिर क्या कारण रहे और क्या कुछ निकल कर आया समीक्षा के अंदर। आ, सर, क्या कारण रहे, क्योंकि आ, जितनी तैयारियां थी, जिस हिसाब से प्रियंका गांधी जी आ, पूरे प्रदेश में भ्रमण किया, पूरे लोगों से जुड़ी, चालीस परसेंट की भी बात कही, लेकिन क्या कमी रहेगी आखिर इस पूरे चुनाव?
देखिए, संघर्ष किया कांग्रेस पार्टी ने और बुनियादी सवालों को, किसानों के मुद्दों को, बेरोजगारों के मुद्दों को, महिला सुरक्षा के मुद्दों को, आदिवासी भाई बहनों के मुद्दों को, आरक्षण के मुद्दों को लगातार हमने रेज किया, सड़क पर उठाए। कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ता लाठी खाए, जेल गए, आदरणीय प्रियंका गांधी जी जेल गई, मुझे सैकड़ों बार हिरासत में सरकार ने लिया। तो लड़ाई हमारी जारी रही। कोरोना काल के दौरान भी हम लोगों ने काफ़ी मेहनत किया, लेकिन जनता का विश्वास जो हमें हासिल करना चाहिए कहीं ना कहीं वो कम है। लेकिन हम संघर्ष से पीछे नहीं हैं, बढ़ेंगे, मजबूती से आगे बढ़ेंगे, लड़ेंगे और फिर जनता का विश्वास हासिल करेंगे।
अजय जी, आपकी जो मुस्कुराहट है वो बताती है कि संघर्ष अभी जारी रहेगा, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि इस बार क्या कार्रवाई भी होनी है, क्योंकि लगातार जो है कई लोगों ने संगठन की अगर बात की जाए, संगठन के नाम पर लोगों को पलीता लगाया और कई ऑडियो रिकॉर्डिंग जो है वो चल रही है पूरे प्रदेश भर में कि हमसे जो है तमाम बातें कही गई। क्या लगता है कि ऐसे लोगों ने कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचाया है?
देखिए, जब चुनाव में हार होती है या कठिन समय आता है तो इस तरह के आरोप प्रत्यारोप लगते रहते हैं और परिणाम हमारे पक्ष में नहीं है, इसलिए इस तरह की बातें उठती रहेंगी। लेकिन कांग्रेस अपनी विचारधारा के प्रति पूरी तरह कमिटेड है। हम विचारधारा के साथ रहेंगे और हमें खुशी इस बात का है कि हमने मुद्दों की राजनीति की, जनता के बीच में महंगाई, किसान, बेरोजगारी के मुद्दों को लेकर गए, कानून व्यवस्था के मुद्दों को लेकर गए, लेकिन कहीं ना कहीं हम जनता के विश्वास को हासिल नहीं कर पाए और चुनाव पूरी तरह एक अलग धड़े में बट गया, जिसका नुकसान और खामियाजा हमें उठाना पड़ा। लेकिन ये मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि कल भी विपक्ष के भूमिका में थे और आज भी सड़क पर विपक्ष की भूमिका में कांग्रेस दिखेगी, दूसरा कोई दल अब फिर कहीं चुनाव लड़ने आ सकता है, विपक्ष में नहीं दिखेगा।
लल्लू जी, अगर बात की जाए कि तमाम बातें हुई भाई, समाजवादी पार्टी भी जिस तरीके से अपने प्रत्याशी उतारे, भाजपा ने अपने प्रत्याशी उतारे, तो क्या आखिर पूरा वोट बैंक एक तरफ शिफ्ट हो जाना कि दो ही दल के पास चला जाना और आप लोगों को इस तरीके से हार का सामना करना पड़ा?
देखिए, जब सवाल उठता है और बातचीत होती है तो बहुत सारी चीज़ें सामने छन के आती है, लेकिन परिस्थितियों से कभी निराश नहीं होना चाहिए, कभी हताश नहीं होनी चाहिए। जीवन है, दिन है तो रात है, रात है तो सवेरा भी आएगा, और ऐसा सवेरा आएगा कि मैं समझता हूँ इस सरकार रूपी जो बटवृक्ष है इसको समाप्त करेगा और आने वाले दिन में मुद्दे ही जीवित रहेंगे और जनता को आभास होगा। और मैं समझता हूँ कि हम मेहनत करेंगे संगठन के निर्माण में, संघर्ष की भूमिका में, तो शायद आने वाला समय कांग्रेस पार्टी का होगा, ये हमें विश्वास और भरोसा है।
हार की जिम्मेदारी कौन लेगा, क्योंकि हार एक बड़ा दाग हो जाता है किसी भी पार्टी के लिए और सब एक दूसरे को चाहे एक दूसरे को पास करते हैं, तो इस बार हार की जिम्मेदारी कौन लेगा उत्तर प्रदेश की, जो सात थी सात से भी दो के आंकड़े में सिमट गई? तो
देखिए, हार की जो जिम्मेदारी है, मैं समझता हूं कि वो तो मैं प्रदेश अध्यक्षता तो मेरी है, लेकिन हार हुई है उसे जीत में भी बदलेंगे, लड़ेंगे, जीतेंगे।
धन्यवाद। तो ये थे अजय कुमार लल्लू जी ने साफ तौर पर बोला संघर्ष जारी रहेगा और संघर्ष से ना कभी कांग्रेस डिगी है और ना आगे डिगेगी। मुद्दों की राजनीति को लेकर आगे भी बढ़ते रहेंगे, भले ही सत्ता किसी की हो, लेकिन मजबूत विपक्ष की भूमिका में हर बार जनता के साथ कांग्रेस ही दिखेगी। कैमरा मिथिलेश गुप्ता के साथ रामनुज भट्ट, जनतंत्र टीवी, लखनऊ।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download कीजिए जनतंत्र टीवी ऐप को, जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और ऐप स्टोर पर। अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें।